Hello friends, welcome आप सभी का Takla Teacher के एक और क्लासरूम पे। दोस्तों आज चलिए हम सीखते हैं Percentage के ऊपर कुछ सॉल्यूशन। दोस्तों आप मेरे शॉर्ट्स को अगर फॉलो करेंगे तो मैंने पहले जो मैंने शॉर्ट्स लिख बनाया ना, उनमें मैंने मैंने Percentage का बेसिक्स के बारे में बताया था। तो चलिए आज विदाउट वेस्टिंग फर्दर टाइम हम कुछ प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाल लेते हैं। हम्म, तो जैसे मैंने लास्ट क्लास में बताया था कि कोई भी क्वेश्चन हो ना, तो हमें उस क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे तरह से पढ़ना चाहिए। अगर क्वेश्चन समझ में ना आए एक बार पढ़ने से तो हमें उसे दो बार पढ़ना चाहिए। अगर दो बार में भी अगर समझ में नहीं आए तो तीसरी बार भी पढ़ेंगे, पढ़ के क्वेश्चन को हंड्रेड परसेंट समझेंगे, समझने के बाद हम उसका सोल्यूशन स्टार्ट करेंगे। तो चलिए हम आज क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। पहले आज का सवाल है, a football team won ten games from the total they played. मतलब एक फुटबॉल का एक टीम है, जिन टीमों ने दस गेम्स जीता है, उन लोगों ने एक्चुअली सारे गेम्स नहीं जीत पाए, उन लोगों ने काफ़ी सारे गेम्स खेले, उसमें से कुछ हार भी गए, लेकिन जीते हैं जितने उसका नंबर है दस। तो how many games were played in all, तो कितने गेम खेले उन लोगों ने, जो हार गए वो नहीं दिया है, सिर्फ जीता हुआ दिया है फोर्टी परसेंट, जिसका वैल्यू है टेन। तो टोटल कितने गेम खेले वो हमें निकालना है। तो हम पकड़ लेते हैं, let's let's start the solution. Let x number numbers of games, sorry games played by the team, by the team, okay. Therefore, according to the question क्या आ जाएगा, forty percent of x is equal to ten, right? No question, no doubt. अगर कुछ डाउट है तो आप मेरे पहले का जो मेरे शॉर्ट्स है आप वो सब में देख सकते हैं, वो हमें आपको दिखेगा। So forty percent of x is equal to ten numbers of game, correct, according to the question. Implies ये क्या हो जाएगा, फोर्टी परसेंट को हम ऐसे लिख सकते हैं, फोर्टी बाई हंड्रेड, ऑफ को मल्टीप्लाई देंगे और x को x जैसे लिख देंगे, is equal to ten, right, no doubt. Implies अभी ये फोर्टी, ये ज़ीरो, ये ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा, और ये अगर फोर को हम क्या हो जाएगा, two by five, this x is equal to ten, right. So implies क्या हो जाएगा, so twice x is equal to twice x is equal to fifty, therefore implies x is equal to कितना हो जाएगा, twenty five. So x is equal to twenty five means what, x numbers of games played by the total. So twenty five numbers of games played by that team. उस टीम के द्वारा टोटल 25 गेम्स खेला गया था, जिनमें से उन लोगों ने 10 जीता और 15 गेम हार गए। So 40% of 25 is 10 and and 60% of 25 is 15। Okay, so दोस्तों ये रहा solution. So answer is 25। This is the answer. 25 numbers of total games they played by the team. तो चलिए दोस्तों, आगे फिर मैं इस तरह का कुछ और प्रॉब्लम का सोल्यूशन लेके आऊँगा। तब तक के लिए bye bye and take care.